74,000 रुपे रुपे में लॉंच हुआ शांदार इलेक्ट्रिक स्कूटर, मात 2,200 रुपे की MEPO के क्लासीक अलेक्ट्रिक स्कूटर. ओके classic electric scooter, भारत में आज की तारीक में हर कोई एक electric scooter लेना चाहता है जिसकी वज़े से electric scooter की demand बड़ी तेजी से बढ़ रही है और इस बड़ती demand को देखते हुई काफी नाती नई startup company जिस market को capture करने में लगी हुई है ऐसी ही एक startup company OKYA ने हाल ही में एक सस्ती कीमत वाला electric scooter निकाला है जो की बड़िया features और ठीक ठाक range के साथ आता है इस scooter का नाम है OK Classic Electric Scooter, चलिए जानते हैं इसके बारे में और भी details में OK Classic Electric Scooter, OKAYA Class IQ Electric Scooter में एक शांगदार battery लगाई गी है जो की इस scooter को बड़िया range प्रुवाइट करवाने की काम आती है ये battery एक दशमलव 44 को अतक का output दे सकती है इसकी battery को full charge होने में मात्र 4 घंटे का समय लगता है और एक बार full charge हो कि ये electric scooter 70 km तक की range दे देता है तो अगर आप भी रोज के कामों के लिए एक सस्ता electric scooter लेने की सोच रहे थे तो ये एक बढ़िया choice हो सकती है Motor और top speed बात करें इस OK Classic Electric Scooter की motor की तो इसमें एक काफी बढ़िया quality की electric motor का प्रयोग किया गया है जो की इसे बढ़िया speed provide करवा देती है बात करें इस electric scooter की top speed की वो है 25 किलोमीटर प्रती घंटा इसका look और design भी देखने में काफी शांदार लगता है और लोगों को ये scooter काफी पसंद आया है इसके launch के बाद से ही ये काफी चर्चा में है क्योंकि इसकी speed काफी कम है और इसे चलने के लिए driving license की जरूरत नहीं पड़ती शांदार features मिलेंगे कम कीमत में OK Classic Electric Scooter काफी सारे features के साथ आता है जिनमें से कुछ features है front tire में disc brake और rear tire में drum brake, led lights, USB port, reverse mode, anti-thaved security system, शांदार look और अच्छा खासा ground clearance भी मिलता है जिससे इसे उबर खाबर रास्तों पे चलने में भी कोई दिक्कत नहीं आती है OKAYA Class IQ Electric Scooter की कीमत है मात्र 74,000 रुपे रुपे लेकिन अगर आप इसे M.E.P. लेना चाहते हैं तो आपकी सुविधा के लिए कमपनी की तरफ से 2250 रुपे रुपे प्रती महीने का M.E.P. प्लान भी प्रुवाइड करवाया जाता है OKAYA's Best Electric Scooter in India OK Classic जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अब भारतिय बजार में भारतिय नागरिक सिर्फ इलेक्रिक वाहनों की ही मान कर रहे हैं क्योंकि पेट्रोल और डीजल से चलने वाले वाहन काफी खचे वाले होते हैं जिस वजह से आम भारतिय नागरिक बहुत ही परेशान रहते हैं लेकिन अब हमारा भारत इलेक्ट्रिक वाहन सेग्मेंट में बहुत तीजी से आगे बढ़ रहा है, जिसके तहट अब हर नई और पुरानी कमपनी एक से बढ़कर एक भारतिय बजार में अपना इलेक्ट्रिक वाहन लॉंच कर रही है.